indian railway की इतनी बकवास plant quality and maintenance planning, complete loss of asset and government resources. Inverter की हालत तो देखिए, ओ गॉड। तो गाइज रेलवे की ऑलमोस्ट 1600 स्टेशन पे Solar Plant लगा हुआ है, as usual under the green project mission. In fact railway tracks के आजू बाजू जो प्लेस है उसको भी यूटिलाइज करने का प्लान है for solar power plant installation. तो ये जो करोड़ों का इन्वेस्टमेंट हो रहा है इन प्लांट्स को डेवलप करने में, तो आखिर इनकी एफिशिएंसी कितनी है? यहाँ पे गाइज अगर आप एक इंजीनियर की नजर से देखेंगे तो ऐसी बिजी लोकेशन पे Solar Plant लगाना अपने आप में ही एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जरा सा भी आप क्वालिटी से या सेफ्टी से कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो आपका प्लांट ट्रिप होगा, जनरेशन का लॉस होगा, पे बैक का लॉस होगा और आपकी ओवरऑल इन्वेस्टमेंट का लॉस होगा। लकली आज मैं एक अपने पर्सनल काम से ट्रैवल कर रहा हूं and I will show you the condition of a railway maintained solar plant, और वो भी न्यू दिल्ली के railway station पे। और क्वालिटी रिलेटेड वीडियो बनाने का सबसे अच्छा दिन आज ही है, क्योंकि दिल्ली में आज हुई है जम के बारिश। दैट मीन्स solar module जो railway station के ऊपर लगे हुए हैं वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो चुके हैं, जिसकी वजह से faults and fluctuation will be exposed if the quality of installation is not good. तो आधे घंटे की बारिश में railway station स्विमिंग पूल में बदल चुका है। तो चलिए करते हैं punch point visit solar power plant का, जो कि इंस्टॉल्ड है दिल्ली के railway station पे। भाई अगर मेरी ट्रेन लेट ना होती ना तो मैं ये वीडियो कभी नहीं बनाता। indian railway की किस्मत ही खराब है तो इसमें मैं क्या करूं। तो सबसे पहले नजर डालते हैं स्ट्रिंग इन्वर्टर पे। तो ये है इन्वर्टर नंबर थ्री, स्केच पेन से जो लिखा हुआ है ना इसकी बॉडी पे। Just kidding, it's a Sungrow string inverter. सबसे अच्छी बात, अभी दिन के कुछ ग्यारह बज रहे हैं और ये इन्वर्टर बंद है। हम्म, और नीचे लोग भी बैठे हुए हैं। अरे क्या देख रहे हो uncle, technical punch point visit चल रहा है। अरे ये क्या, कुछ Y M C four connector खुले भी हुए हैं। जब डीसी स्ट्रिंग कनेक्ट ही नहीं करनी थी तो इनको क्यों लगाया? और गाइज ये है ACDB area with a metering panel and two Sungrow inverters. Safety और इलेक्ट्रिक हैजर्ड को देखते हुए इस एरिया को खोल के रखा गया है ताकि नॉर्मल पब्लिक आके देख सके कि solar inverter कहाँ पे लगे हैं। ओ शिट, रेलवे पुलिस। और ये है इन्वर्टर का बैक साइड। लगता है ये प्लेस कबूतरों की फेवरेट प्लेस है। ये हीट सिंक की फैन फिल्टर पे लगता है किसी ने जोर से मारा होगा, क्योंकि इस पे एक डेंट पड़ गया है और इस डेंट की वजह से जो होल बन गया है उसमें आराम से कोई भी लिजर्ड या चूहा जा सकता है। अब बात करते हैं DC AC cable management की। तो गाइज ये है DC and AC cable tray. इसको देख के मुझे हरिद्वार का लक्ष्मण झूला याद आ गया। इसको देखिए guys, M C four joints simply roof sheet को टच कर रहा है। यही सबसे बड़ी वजह है गाइस कि आपका स्ट्रिंग इन्वर्टर इंसुलेशन फॉल्ट को एक्सपीरियंस करता है ड्यूरिंग द रेनी कंडीशन। ये फॉल्ट यूजुअली आती है मॉइस्चर इनग्रेस की वजह से आपके एम सी फोर जॉइंट्स में, जिसकी वजह से आपका एम सी फोर जॉइंट बर्न भी हो सकता है। और गाइज अब यहाँ देखिए, ये है आपकी फोर कोर आर्मर्ड केबल जो कि हर तरफ से फटी हुई है और वाटर ड्रेनेज लाइन में डुबकी लगा रही है। याद रखिएगा, इस प्लांट को लगाने के लिए सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है, क्योंकि इस टिन रूफ के नीचे पैसेंजर्स बैठे हुए हैं। अरे ये क्या भाई, ये तो फोर कोर केबल जो हर तरफ से फटी है, मॉड्यूल के स्ट्रक्चर को भी टच कर रही है। हम्म और ये है एसी ब्रेकर बॉक्स जो कि टिन के बॉक्स का बना हुआ है, कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन को ध्यान में रखते हुए। बॉडी अर्थिंग है ही नहीं और ना तो डेंजर साइन बोर्ड लगा हुआ है। यहाँ पे देखिए गाइस, जो होल पंच किए गए हैं केबल्स को पास करने के लिए, this condition is very dangerous, क्योंकि यहाँ पे आपकी एसी केबल कभी भी टैम्पर हो सकती है और मेटालिक बॉडी के कॉन्टैक्ट में आ सकती है। अब सिंस ये मेटालिक बॉडी प्रॉपरली अर्थ नहीं है बॉडी अर्थिंग के, तो बहुत हैवी अमाउंट में एक बहुत बड़ी करंट की वैल्यू फ्लो हो सकती है और किसी को भी चोट पहुंचा सकती है। बाय द वे, इसके लिए एक मार्केट में बहुत ही अच्छा सोल्यूशन आने लगा है जिसको हम बोलते हैं spring roll insulation shrink tube, और इसको बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। और गाइज यहाँ पे है आपकी डीसी केबल ट्रे जो कि टी शेप में है और नीचे आ रही है। काफ़ी डेंजरस सिचुएशन है क्योंकि ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक पे एक पहले एक वीडियो बनाई थी, अपलोड की थी कि कैसे आप cost efficiently DC cable tray की शार्प एजेस से अपने डीसी केबल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो वो वीडियो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो है, ज़रूर देखिएगा। ज़्यादातर इंसुलेशन फॉल्ट डीसी साइड में इन्हीं सब पॉइंट्स पे ही जनरेट होती है। और गाइज ये है rusted expose DC cable tray. अरे वाह, अर्थिंग स्ट्रिप सैडल भी लगा हुआ है। एक्चुअली में गाइज ये जो सैडल लगा है as an insulator, it plays a very vital role. मतलब फैक्ट्री रूफ, जो टिन रूफ है, मेटेलिक रूफ है, वहाँ पे अगर आप अर्थिंग स्ट्रिप इंस्टॉल कर रहे हो, so using this saddle is a must. अरे वाह, ये देखिए, सीख की झाड़ू से सोलर ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस चल रहा है। मतलब बगल में हाई टेंशन इलेक्ट्रिक लाइन बिछी हुई है जिससे आपकी ट्रेन ऑपरेट हो रही है, और ये बंदा यहाँ पे बिना safety shoes, jacket, helmet, gloves के मस्ती से काम कर रहा है। और ये है ट्रिनिटी टच का डेटा लॉगर, ये भी कबूतरों का फेवरेट प्लेस लग रहा है। साइड में है एम्प्टी फायर बकेट पान थूकने के लिए, और फायर सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए ये है एक एम्प्टी फायर सिलेंडर। ज़्यादातर लोगों को ये भी नहीं मालूम होता कि इस फायर सिलेंडर को भी हमें रिफिल कराना होता है, जो कि आप इजीली जज कर सकते हो इसके प्रेशर गेज को देख के। मजे की बात तो यह है कि नई दिल्ली railway station से चावड़ी बाजार सिर्फ एक मेट्रो स्टेशन दूर है, जहां पे इन सिलेंडर्स की रिफिलिंग होती है। I am just suggesting, मतलब एकदम बगल में पैदल भी जाया जा सकता है। तो गाइज ये वीडियो देख के आपको एक आई ओपनिंग अंडरस्टैंडिंग मिली होगी कि इंडियन मार्केट में आपको क्वालिटी एंड कॉस्ट के बीच में एक बैलेंस बना के चलना है, वरना नतीजा आपके सामने है।
वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे।